पिछले कुछ समय से देश में heart attack और कार्डियो अरेस्ट के काफी ज्यादा मामले सामने आए हैं। इनमें कई लोगों की heart attack आने के चंद पलों के अंदर ही मौत हो गई। डरने वाली बात यह है कि heart attack से अचानक जान गंवाने वाले लोगों में ज्यादातर युवा थे। किसी को चलते फिरते, किसी को नाचते नाचते और किसी को खेलते खेलते दिल का दौरा पड़ रहा है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में पिछले दस दिनों में heart attack के पांच मामले सामने आए हैं। वहां एक इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र की दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। छात्र बीटेक के फर्स्ट ईयर की पढ़ाई कर रहा था। इस घटना से ठीक पहले हैदराबाद के सिकंदराबाद में बैडमिंटन खेलते खेलते एक शख्स की अचानक heart attack से जान चली गई। तेलंगाना के नांदेड़ में डांस करते करते अचानक एक लड़के को heart attack आ गया और उसने मौके पर ही दम तोड़ दिया। लड़के की उम्र महज उन्नीस साल थी। बाईस फरवरी को हैदराबाद में एक जिम में वर्कआउट के दौरान एक पुलिस कांस्टेबल की heart attack से मौत हो गई। वहीं इससे पहले गुजरात के अहमदाबाद में एक क्रिकेट मैच के दौरान जी एस टी कर्मचारी की heart attack से मौत हो गई। बॉलिंग करते वक्त जी एस टी कर्मचारी की तबीयत बिगड़ी और वो जमीन पर गिर गया। आपको बता दें कि गुजरात में एक महीने में सात लोगों की heart attack से जान गई है। इन सभी मामले में heart attack से जान गंवाने वाले लोग चालीस साल की उम्र के थे। आखिर क्यों कम उम्र के लोगों के बीच heart attack के केस बढ़ रहे हैं? कई लोग गलत खान पान, गलत लाइफस्टाइल, बीमारियां और कोरोना वायरस को इसके लिए जिम्मेदार बता रहे हैं, तो कई लोग इसके पीछे मौसम का बदलाव भी जिम्मेदार मानते हैं। इस सवाल का जवाब देते हुए जयपुर के heart specialist doctor Govind Sharan Sharma कहते हैं, heart attack के मामले पहले साठ साल की उम्र के आसपास के लोगों के बीच सामने आते थे, लेकिन अब बीस से लेकर तीस साल के युवा भी इसकी चपेट में आ रहे हैं। इसके पीछे खराब लाइफस्टाइल, स्ट्रेस, अल्कोहल, स्मोकिंग जैसे फैक्टर्स जिम्मेदार हैं। मौसम के फैक्टर की बात की जाए तो बदलते मौसम का भी लोगों के स्वास्थ्य पर काफी प्रभाव पड़ता है। वो कहते हैं कि मौसम बदलने की वजह से कई बार अचानक ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है। इससे नसों में ब्लड क्लॉटिंग यानी कि खून का थक्का जमने लगता है, जिस वजह से heart attack और ब्रेन स्ट्रोक आता है।